फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे कि जब भी हम लोग मोटर में या Transformer में Star या Delta पॉइंट बनाते हैं तो उस पॉइंट पर short Circuit क्यों नहीं होता। देखिए, पॉइंट तो वैलिड है कि जब आप आर फेज, वाई फेज और बी फेज को कंबाइंड करके एक कॉमन Star Point आप बनाते हो तो वहाँ पर तो short Circuit होना चाहिए, क्योंकि आपने तीनों ही फेज़ को एक कॉमन पॉइंट में लाकर शॉर्ट कर दिया है। पर ऐसा short Circuit होता नहीं है। क्यों नहीं होता ये मैं आज आपको बताता हूँ इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, जब भी आप Star का डायग्राम देखते हैं, जब भी आप Star कनेक्टेड कोई कॉइल देखते हैं, कोई चीज़ देखते हैं, तो आप एक चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, वो होता है हर एक फेज़ का इंटरनल रेजिस्टेंस। जब भी हम लोग Star का सिंबल बनाते हैं या Delta का सिंबल बनाते हैं तो हर फेज़ में हम लोग रेजिस्टेंस भी बनाते हैं, जो ये बताता है कि वो जो रेजिस्टेंस है वो उस पर्टिकुलर फेज़ का इंटरनल रेजिस्टेंस है। इस इंटरनल रेजिस्टेंस के वजह से ही जो लॉसेस होते हैं, जो हीट प्रोड्यूस होती है, इस रेजिस्टेंस के वजह से ही कॉमन पॉइंट में short Circuit नहीं होता। मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ, इससे आपको ये चीज़ और क्लियर हो जाएगी। इंडस्ट्रीज़ में जब भी आपको वोल्टेज चेक करना रहता है, मान लीजिए 415 वोल्ट आपको चेक करना है, तो आप क्या करेंगे, आप एक टेस्ट लैंप लेंगे जिसमें दो बल्ब लगे हैं और दो लीड लगी हुई रहेगी। तो एक लीड आप लगाएँगे आर फेज़ में, दूसरी आप लगाएँगे वाई फेज़ में। तो जब आप आर और वाई फेज़ में लीड कनेक्ट करेंगे तब वो बल्ब ग्लो हो जाएगा, जिससे आपको ये पता चलेगा कि 415 वोल्ट अवेलेबल है, आपकी सप्लाई हेल्दी है। आप ये सोचिए कि जब आपने आर और वाई फेज़ में लीड लगाई तो बेसिकली आपने आर और वाई फेज़ को शॉर्ट कर दिया है, पर उसके बाद भी यहाँ short Circuit नहीं हो रहा, ना ही वो बल्ब डैमेज हो रहा है, ना ही आपका जो एमसीसी है ये short Circuit फॉल्ट पर ट्रिप हो रहा है। short Circuit जैसी कोई कंडीशन नहीं हो रही, जबकि आपने फिजिकली खुद आर फेज़ और वाई फेज़ को शॉर्ट करके रखा है, दो लीड कनेक्ट करके रखी है। इसका रीज़न ये है कि बीच में आपने जो दो बल्ब लगाए हैं, वो बल्ब का जो खुद का रेजिस्टेंस है उसमें हीट लॉस हो रही है, वो बल्ब जो जल रहा है उसके वजह से हीट लॉस हो रही है, सर्किट में आपका जो एनर्जी है वो लॉस हो रहा है। ये रीज़न है कि आपके आर और वाई फेज़ को आपस में कनेक्ट करने पर भी short Circuit नहीं हो रहा। अब इसी एग्जाम्पल में आप इस बल्ब को हटा दीजिए, आप सिंपल एक केबल का पीस लीजिए, एक हिस्सा आप लगाइए आर फेज़ में और दूसरा हिस्सा आप लगाइए वाई फेज़ में, ये तुरंत short Circuit हो जाएगा, आपकी एमसीसी ट्रिप होगी वो तो ठीक है, पर जो पर्सन ये आर और वाई फेज़ को शॉर्ट कर दिया है उसे भी सीवियर फॉल्ट लगेगा। अब इस केस में ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बीच में आपने बल्ब कनेक्ट नहीं करके रखे थे, ना ही कोई एनर्जी लॉस हो रही थी, ना ही कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड था, तो इस वजह से आपका जो सिस्टम है वो short Circuit हो जाएगा और सीवियर शॉक आपको लगेगा। ये एक रीज़न है कि जब भी हम Star कनेक्ट करते हैं तो वो short Circuit इसलिए नहीं होता क्योंकि वाइंडिंग में खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है। जब मोटर में हम लोग कॉइल बनाते हैं, जब मोटर में U one, U two, V one, V two या W one, W two coil बनती है, तो उसमें एक रेजिस्टेंस इनबिल्ट रहता है, जिसके वजह से जब उस कॉइल को आप Star या Delta बना के शॉर्ट करते हैं तो वो short Circuit नहीं होता।
अब इसी में आप एक एक और चीज़, एक और पॉइंट आप ध्यान में रखिए कि जब आप थ्री फेज़ वोल्टेज की बात करते हैं, जब आप आर वाई बी तीनों फेज़ की एक साथ बात करते हैं तो आपको इन तीनों की एक साथ वेवफॉर्म भी देखनी चाहिए। देखिए जो थ्री फेज़ की वेवफॉर्म है, इसमें आप देखिए कि एट अ टाइम ये तीनों ही फेज़ ना ही सेम वोल्टेज लेवल पर है, ना ही सेम करंट लेवल पर है। अगर आप इसे वोल्टेज की वेवफॉर्म माने तो ये एट अ टाइम तीनों फेज़ एक कॉमन वोल्टेज पर कभी नहीं रहते। अगर आर फेज़ पॉजिटिव वेवफॉर्म है तो वाई फेज़ नेगेटिव साइकिल में होगा, बी फेज़ हो सकता है ज़ीरो पॉइंट से क्रॉस हो रहा हो, क्योंकि जो तीन फेज़ होते हैं ये एक दूसरे से 120 डिग्री अपार्ट होते हैं। तो ऐसा कभी भी नहीं होगा कि एट ए टाइम ये तीनों फेज़ एक ही साथ फ्लो होने लगे जिसके वजह से short Circuit हो जाए। इनमें हमेशा 120 डिग्री का जो फेज़ डिफरेंस रहता है, ये भी एक रीज़न है कि ये short Circuit नहीं होता। अब अगर ऐसा हो कि जैसे Transformer का एग्जांपल है, Transformer में हम तीनों फेज़ को लाकर एक कॉमन पॉइंट पर शॉर्ट कर देते हैं, तो उसमें भी इंटरनल रेजिस्टेंस का पॉइंट आता है जिसके वजह से short Circuit नहीं होता। एक पॉइंट और है कि जो न्यूट्रल आप क्रिएट कर रहे हो Transformer में, उस न्यूट्रल का वोल्टेज ज़ीरो होता है। देखिए कोई ना कोई पोटेंशियल की आपको रिक्वायरमेंट होती है कोई भी करंट को फ्लो कराने के लिए। करंट फ्लो ही होता है वोल्टेज के वजह से, पर जो Transformer का न्यूट्रल पॉइंट होता है उसका वोल्टेज ज़ीरो होता है। हमने एक वीडियो में देखा था कि हम Transformer का न्यूट्रल ग्राउंड क्यों करते हैं, उसका रीज़न ही ये था कि उस कॉमन पॉइंट पे हमको ज़ीरो वोल्टेज चाहिए। अब वोल्टेज ही ज़ीरो है, कोई पोटेंशियल ही अवेलेबल नहीं है, तो फिर short Circuit उस केस में नहीं होगा। इसलिए Transformer में नॉर्मली यही क्वेश्चन आता है कि Transformer में जो कॉमन Star Point हम बनाते हैं जिसे फिर आप ग्राउंड कर देते हो, तो वो शॉर्ट क्यों नहीं हो रहा। वो इसलिए शॉर्ट नहीं हो रहा क्योंकि एक तो सर्किट का इंटरनल रेजिस्टेंस है, दूसरा वो इसलिए शॉर्ट नहीं हो रहा क्योंकि उसमें पोटेंशियल है ही नहीं, वो ज़ीरो वोल्टेज पर है। तो दोस्तों ये पॉइंट थोड़े से ट्रिकी है, पर अगर आपको समझ में आए हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए।